Hello students, my name is Rajan Kumar and you all are watching Rajan Academy of Education. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UNIT 7th fundamentals of anatomy physiology in sports, यानी कि जो एनाटॉमी होती है और PHYSIOLOGY होती है SPORTS में, उसके MCQs हम लोग यहाँ पर देखेंगे। physical education class 11th का चैप्टर है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारे सामने है वो है the scientific study of the structure of human और एनिमल बॉडीज इज कॉल्ड। यानी कि अगर हम साइंटिफिक स्टडी जो करते हैं, ठीक है, ह्यूमन के स्ट्रक्चर की, यानी कि इंसानों के ढांचे की स्ट्रक्चर की, या फिर एनिमल की बॉडीज़ की, ठीक है, तो उनकी जो साइंटिफिक स्टडी होती है स्ट्रक्चर की, तो ये जो साइंटिफिक स्टडी होती है इसको हम क्या कहते हैं? देखिए, इसको हम, अ, जो है चार ऑप्शंस हमारे पास दे रखे हैं, सही ऑप्शन हमें बताना है। इसका जो सही आंसर है वो हम लोग देख लेते हैं। पहला ऑप्शन दे रखा है एनाटॉमी, सेकंड है फिजिक्स, थर्ड है, अ, ये psychology and fourth one is none of these. तो यहाँ पे जो सही आंसर है स्टूडेंट्स वो है एनाटॉमी, ठीक है। तो एनाटॉमी क्या होता है कि एनाटॉमी का मतलब होता है कि it is the scientific study of structure of human और एनिमल बॉडीज, यानी कि ह्यूमन या एनिमल बॉडीज के जो स्ट्रक्चर होते हैं उसकी जो स्टडी की जाती है साइंटिफिक तरीके से, उसको हम एनाटॉमी कहते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहे हैं dash is the scientific study of how living things function, यानी कि एक ऐसी साइंटिफिक स्टडी, यानी कि साइंटिफिक तरीके से पढ़ा जाता है कि कैसे जो लिविंग थिंग्स हैं वो फंक्शन करती हैं। तो ये, अ, जो है साइंटिफिक स्टडी होती है, उसको हम बोलते क्या हैं, ठीक। तो उसको चार ऑप्शंस हमें दे रखे हैं, जैसे केमिस्ट्री, PHYSIOLOGY और psychology and none of these. तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है PHYSIOLOGY, यानी कि PHYSIOLOGY एक साइंटिफिक स्टडी होती है कि कैसे लिविंग थिंग्स जो है वो फंक्शन करती हैं। चलिए थर्ड क्वेश्चन की तरफ हम लोग देख लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं? थर्ड क्वेश्चन में कह रहे हैं dash is the main organ of circulation in our body. हमारी बॉडी में जो ब्लड सर्कुलेशन होता है, पूरी तरीके से जो सर्कुलेशन होता है हमारी बॉडी में, उसका मेन, अ, जो ऑर्गन है, उसका चीफ ऑर्गन कौन सा होता है? क्या उसका चीफ ऑर्गन लीवर होता है, क्या स्टमक होता है, या heart होता है, या फिर, अ, जो है नन ऑफ these. तो स्टूडेंट सही आंसर है वो है heart. आप लोगों ने देखा ही होगा, समझा होगा, पढ़ा भी होगा कि heart is the chief organ of circulation, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे जो क्वेश्चन का आंसर है वो है सी ऑप्शन, heart, ठीक है, heart is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं क्या बोल रहे हैं। फोर्थ क्वेश्चन हमारे पास है dash is a large case of bone, यानी कि एक, उम, केस ऑफ बोन, ठीक है, at the upper extremity of the vertebral column. हमारे वर्टेब्रल कॉलम जो होता है अपर एक्सट्रीमिटी में, ठीक है, उसके जो केस ऑफ बोन होता है उसको हम क्या कहते हैं? क्या उसको स्कल कहते हैं, ट्रंक कहते हैं, या अपर लिम्स कहते हैं? उसको हम कहते हैं स्कल, यानी कि स्कल जो होता है एक लार्ज केस ऑफ बोन होता है, ठीक है, जैसे एक सूट केस होता है ना, उसी तरीके से ये लार्ज केस ऑफ बोन होता है अपर एक्सट्रीमिटी में वर्टेब्रल कॉलम के, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ए ऑप्शन, स्कल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, फिफ्थ वाला। फिफ्थ में कह रहे हैं dash is the longest bone of our body. हमारी बॉडी की सबसे लंबी हड्डी कौन सी होती है? ये आप लोग जल्दी से आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए। मैं आप लोगों को जो है थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ।
तो एक हिंट क्या देना, मैं आप लोगों को थोड़ा बता ही देता हूँ, लेकिन फिर भी आप लोग कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताइए। प्यूबिस, फीमर, नेसल कैविटी या नन ऑफ these. इसका सही आंसर है फीमर, ठीक है। Femur is the largest, sorry, longest bone of our body, ठीक है। Femur is the longest bone of our body, ठीक। नेक्स्ट हम लोग जो, अ, देख लेते हैं क्वेश्चन है six, dash defines, uh, dash defines shapes, uh, shape and body size and also works as a reservoir of minerals and other many functions, ठीक है। अच्छा, थोड़ा सा इसमें नॉइस आ रहा है बाहर से, तो उसके लिए सॉरी, लेकिन मैं आप लोग जो है क्वेश्चंस पर फोकस कीजिए, ठीक है। अ, dash defines shape and body size and also works a reservoir of minerals and other many functions, यानी कि हमारी बॉडी को शेप देना और बॉडी को, बॉडी का जो साइज होता है, ठीक है, तो बॉडी को, अ, जो है, अ, शेप और साइज में अच्छे तरीके से उसको रखना और एक रिजर्वायर की तरह भी, अ, जो है, अ, काम करना, मिनरल्स का जो रिजर्वायर होता है उसकी तरह भी काम करना, ये किसका काम होता है? क्या वो रेस्पिरेटरी का सिस्टम का काम होता है? नहीं। क्या वो डाइजेशन सिस्टम का काम होता है? नहीं। वो होता है स्केलेटल सिस्टम का काम, ठीक है। Skeletal system defines shape and body size and also works as a reservoir of minerals and other many functions, और भी कई सारे फंक्शंस वो परफॉर्म करता है, ठीक है, स्केलेटल सिस्टम हमारा, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर ये देख लेते हैं कि जो हमारा सेवेंथ वाला क्वेश्चन है वो क्या है। सेवेंथ क्वेश्चन में मैं थोड़ा सा कैमरा इसको सही कर लेता हूँ, ठीक है, कैमरे को हम लोग थोड़ा सा सही कर लेते हैं ताकि ये जो क्वेश्चन है वो हमें दिख जाए, ठीक है, ओके। तो कैमरा यहाँ पर हमने ठीक कर लिया है। सेवेंथ क्वेश्चन आप लोग ध्यान से देखिए, dash are soft tissues found in all living beings, यानी कि जो सॉफ्ट टिश्यूज़ होते हैं वो फाउंड होते हैं सभी लिविंग बींग्स में। उन सॉफ्ट टिश्यूज़ को हम क्या कहते हैं? क्या उन्हें मसल्स कहते हैं, हेयर्स कहते हैं, या बोन्स कहते हैं, या नन ऑफ these? देखिए बोन्स तो है नहीं क्योंकि ये ऑलरेडी हार्ड होते हैं, तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है मसल्स, ठीक है, इज द करेक्ट आंसर। यहाँ पर मसल्स जो है करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर हम लोग यहाँ पर 8 देख लेते हैं। Dash is a process by which living things produce energy from food, यानी कि जो लिविंग थिंग्स होते हैं, अ, फूड से एनर्जी, अ, जो है वो बनाते हैं, ठीक है, प्रोड्यूस करते हैं। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? ये रेस्पिरेशन प्रोसेस होता है, ठीक है। सही से आंसर आप लोगों को लगाना है, it is a process of respiration, respiration के थ्रू ही, ठीक है, रेस्पिरेशन एक प्रोसेस होता है by which living things produce energy from food, ठीक। अब यहाँ पर सर्कुलेशन, हाइबरनेशन एग्जाम्पल दिए हुए हैं, मतलब सॉरी, अ, ऑप्शंस दे रखे हैं, लेकिन सही आंसर है रेस्पिरेशन, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो है क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में कह रहे हैं dash is a red liquid, एक रेड कलर का लिक्विड जो, अ, कनेक्टिव टिश्यूज़ का टाइप होता है, जो सर्कुलेट होता है हमारी पूरी बॉडी में, कॉन्स्टेंटली सर्कुलेट करता रहता है, होता रहता है, उसको क्या कहते हैं? Bone, muscle, blood, none of these. इसका सही आंसर आप लोग ऑलरेडी जान गए होंगे क्योंकि यहाँ पर ब्लड ही एक जो है लिक्विड मैंने यहाँ पर लिखा है, तो इट इज़ ऑब्वियसली कि आप लोग समझ गए होंगे blood is the correct answer. तो blood is a red liquid which is a connect, type of connective tissue circulates through our body, ठीक है। अगर आप लोगों को मेरी, uh, जो, uh, मैं यहाँ पर आप लोगों से बातचीत कर रहा हूँ, ठीक है, आपको बता रहा हूँ ये सारी चीज़ें, अगर आप लोगों को लग रहा है मैं फास्ट बोल रहा हूँ तो आप लोग जो है वो वीडियो को, अ, थोड़ा स्लो कर कर भी देख सकते हैं, ठीक है, आपके पास ऑप्शन हैं, ठीक है, यूट्यूब ने ये ऑप्शन दे रखा है तो आप लोग जो है वो देख सकते हैं।
आ, उसको स्लो करके। Dash is a amount of oxygen, यानी कि वो अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन जो एक्सेस में यूज होता है ताकि हम अपनी जो भी एक्सरसाइज से, अ, रिकवरी, अ, कर सकें, ठीक है। एक्सरसाइज में, अ, जो एनर्जी लॉस होता है या एनर्जी जाती है तो उससे जो रिकवरी, अ, कर सकते हैं उसकी, ठीक है। तो ऑक्सीजन जो भी यूज होती है उसको हम क्या कहते हैं, क्या उसको कार्बन डाइऑक्साइड डेट कहते हैं या फिर ऑक्सीजन डेफिशिट कहते हैं या ऑक्सीजन डेट कहते हैं या नन ऑफ दीज, उसको कहते हैं ऑक्सीजन डेट, ठीक है। It is the correct answer, C option is the correct answer. So I hope students आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को अगर आप लोगों को हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं। Thank you so much.